हेलो एनिमे फैंस, स्वागत है आपका एनिमे हिंदी एक्सप्लेन चैनल पर, जहां आज मैं आपको Demon Slayer के एपिसोड नंबर 12 को एक्सप्लेन करने वाला हूं, जिसका नाम है the boar bares its fangs and Zenitsu sleeps. इसके पहले वाले एपिसोड में हमने देखा था जहां तांजीरो की मुलाकात एक डरपोक लड़के जेनेत्सु से होती है, जो कि खुद एक डीमन स्लेयर होता है। दोनों को रास्ते में दो बच्चे मिलते हैं जो कि बताते हैं कि एक डीमन ने उनके बड़े भाई को पकड़ इस घर में ले आया है। दोनों फिर घर के अंदर आते हैं, जहां तांजीरो को एक ड्रम वाला डीमन मिलता है। साथ ही अंदर एक और डीमन स्लेयर मिलता है जिसने सुअर वाला मास्क पहना होता है और उसके पास दो निचरिन तलवार होती है। और ये अजनबी डीमन स्लेयर ड्रम वाले डीमन पर हमला करने आगे बढ़ता है, पर तभी ये डीमन अपना एक ड्रम बजा पूरे कमरे को उलट पुलट कर देता है, जिससे ये अजनबी डीमन स्लेयर अपना बैलेंस बनाने के लिए छोटी बच्ची के ऊपर पैर रख लेता है, जिससे बच्ची को तकलीफ होती है, पर इससे इसे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता है। पर तांजीरो को ये देख बहुत गुस्सा आता है और वो उसे पीछे की ओर धक्का दे बच्ची को उठा लेता है। अब तांजीरो की ये हरकत अजनबी डीमन स्लेयर को पसंद नहीं आती है और वो तांजीरो पर ही अटैक करने लगता है। तांजीरो समझाता है कि तुम्हारा दुश्मन मैं नहीं बल्कि वो ड्रम डीमन है, पर वहीं ड्रम डीमन को इनकी बकबक सुन गुस्सा आता है और वो अपना ड्रम बजा दोनों पर अटैक करता है, लेकिन दोनों बच जाते हैं। ड्रम डीमन फिर लगातार अपने ड्रम्स बजाता है, जिससे कमरा फिर से उलट पुलट होने से अजनबी डीमन स्लेयर अलग कमरे में चला जाता है और तांजीरो और तेरुको अलग कमरे में आ जाते हैं। यहाँ आकर तांजीरो को एक से ज़्यादा डीमंस की महक आती है, जिससे वो तेरुको को अपने पीछे ही रहने को बोलता है। इसके बाद वो गेट खोलता है और देखता है कि दाएं ओर अंधेरे में एक लड़की की बॉडी पड़ी है। तांजीरो तेरुको को बाहर देखने से मना कर आगे बढ़ता है। तभी तांजीरो को एक ऐसे ब्लड की स्मेल आती है जिसे उसने पहले कभी नहीं सूंघा था। तांजीरो तेरुको को पीछे ही रुकने को बोल कमरे का गेट खोलता है, जहां उसे तेरुको का बड़ा भाई मिल जाता है, जिसने ऑरेंज कलर के कपड़े पहने थे, लेकिन उसके हाथ में भी वही डीमन वाला ड्रम होता है और वो तांजीरो को देखते ही ड्रम बजाने ही वाला होता है। वहीं दूसरी ओर जेनेत्सु और तेरुको का एक और भाई सोइची बाहर जाने का रास्ता ढूंढ रहे होते हैं। सोइची काफी थक जाता है और बोलता है कि क्या हम थोड़ा रुक सकते हैं। अब अचानक आवाज आने से जेनेत्सु की फट जाती है और बोलता है कि तुम्हारी वजह से मुझे हार्ट अटैक आते आते बचा, अगर मैं मर जाता तो मेरी मौत के जिम्मेदार तुम ही होते। सोइची माफ़ी मांगता है और कहता है कि आपके इतने डरने और रोने से मैं परेशान हो गया हूँ। तभी उनके पीछे से एक लंबी जुबान वाला डीमन आता है और कहता है कि आज तो दो दो बच्चे मिल गए।
जेनेसु और सोइची वहां से भागते हैं। तभी ये डीमन अपनी लंबी जबान से अटैक करता है, जिससे दोनों एक कमरे में जाकर गिरते हैं और इससे जेनेसु के पैर में चोट लग जाती है, जिससे जेनेसु फिर सोइची को यहाँ से भागने को बोलता है, क्योंकि अब जेनेसु में भागने की हिम्मत नहीं बची थी। पर सोइची जेनेसु को अकेला छोड़ भागने से मना कर देता है। जेनेसु इससे इमोशनल हो जाता है और कहता है कि ठीक है, अब मैं तुम्हें बचाऊंगा। तभी वो डीमन कमरे में आ जाता है और उसे इतना पास देख जेनेसु बेहोश हो जाता है। जेनेसु को बेहोश देख सोइची दंग रह जाता है। तभी ये डीमन सोइची पर अपनी लंबी जबान से हमला करता है, जिसे देख सोइची जोर से जेनेसु का नाम चिल्लाता है। तभी जेनेसु का हाथ थोड़ा सा हिलता है और हम देखते हैं कि उस डीमन की जबान कट गई है। जेनेसु तलवार लेकर खड़ा हो जाता है और सोइची को अपने पीछे कर गहरी सांस लेता है। डीमन ये देख शौक हो जाता है और कहता है कि एक मिनट रुको, इसके ब्लड की खुशबू चेंज हो गई है, अब ये वो इंसान नहीं है, कोई और ही बन गया है। जेनेसु कहता है thunder breathing first form, thunder clap and flash. और फ्लैश की स्पीड में एक सेकंड से भी कम समय में वो डीमन की गर्दन काट देता है। फिर अचानक से जेनेसु को होश आता है और कहता है अभी अभी यहाँ पर क्या हुआ। वो देखता है कि डीमन मर गया है और उसके सिवाय यहाँ बस सोइची है। तो जेनेसु को लगता है कि सोइची ने ही उसे मारा है और उसकी जान बचाने को वो सोइची को धन्यवाद भी बोलता है। पर सोइची की तो बोलती ही बंद होती है जेनेसु के इतने फास्ट अटैक को देखकर। वहीं दूसरी ओर ये अजनबी डीमन स्लेयर भागते हुए कहता है कि मुझे 3 दिन हो गए हैं इस ड्रम डीमन को मारते हुए, लेकिन ये हर बार ड्रम बचाकर भाग जाता है। तभी उसके सामने एक मोटा सा डीमन आता है और कहता है कि तुम स्ट्रांग हो तो तुम्हें खाने में भी मजा आएगा। पर ये डीमन स्लेयर पहले ही गुस्से में रहता है, तो वो ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हुए उसके हाथों और गले को काट कर भागना चालू रखता है। वहीं दूसरी ओर ये ड्रम डीमन बोलता है कि मुझे मेरेची ब्लड को जल्दी से पीना होगा। मेरेची ब्लड बहुत ही रेयर होता है क्योंकि एक इंसान का मेरेची ब्लड 100 इंसानों के बराबर होता है। ड्रम डीमन बोलता है कि मैं इस ब्लड को पीकर फिर से 12 केजी की मेंबर में शामिल हो जाऊंगा। तभी हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहां मुजान इस ड्रम डीमन से कहता है कि तुम अब कमज़ोर हो गए हो, इसलिए अब तुम मेरे किसी काम के नहीं हो और तुम्हें अब 12 केजी से भी निकाला जाता है। वहीं दूसरी ओर तेरुको अपने बड़े भाई से मिलती है और तांजिरो बताता है कि मैं एक डीमन स्लेयर हूँ एंड उसके पैर में अपने मास्टर के द्वारा दी गई दवाई को लगाता है क्योंकि उसके पैर में चोट लगी होती है।
तानजीरो इस लड़के से पूछता है कि आखिर यहाँ पर हुआ क्या था। ये लड़का बताता है कि ड्रम डीमन मुझे यहाँ पर पकड़कर ले आया था और मुझे खाने ही वाला था। तभी अचानक से दो डीमन औरा आपस में लड़ने लगे मुझे खाने के लिए। इसी लड़ाई में डीमन का एक ड्रम गिर गया और मैंने उसे उठा लिया एंड जैसे ही मैंने इसे बजाया कमरा बदल गया और ऐसे ही मैं अब तक उन डीमन से बचा हुआ हूँ। तभी वहाँ पर तानजीरो का कौवा बताता है कि मेरे ची ब्लड डीमन के लिए सबसे हेल्दी और टेस्टी होता है। इतने में तानजीरो को ड्रम डीमन की स्मेल आने लगती है। तानजीरो जिससे दोनों को छुपने का बोल कमरे से बाहर लड़ने आ जाता है और वो लड़का ड्रम बजा वहां से गायब हो जाता है। यहाँ ड्रम डीमन भी अपने ड्रम बजा तानजीरो के कमरे को घुमा इधर उधर फेंकने लगता है। तभी तानजीरो को अपने मास्टर की बात याद आती है जिसमें वो बताते हैं कि पानी की तरह बनो जिसे किसी भी घड़े में डालने से वो अपना रूप ले लेता है। ये सोच तानजीरो में जोश आ जाता है और वो अपनी तलवार उठा लेता है और ये एपिसोड यहीं पर ही खत्म हो जाता है। सो दोस्तों, क्या तानजीरो इस ड्रम डीमन को मार पाएगा और आखिर जेनित्सु की असली पावर है क्या? ये सब तो हमें आने वाले एपिसोड में ही पता चलेगा। और अगर आप उसे मिस नहीं करना चाहते हो तो हमारे चैनल anime Hindi explained को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पकड़ लेना। साथ ही इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करना मत भूलना। सो मिलते जल्दी, तब तक के लिए good bye and take care.